नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 28 अगस्त सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। भारत निर्वाचन आयोग ने तबादलों को लेकर नई गाइडलाइन दी है। कलेक्टर एसडीओ के ट्रांसफर्स अब सरकार 29 अक्टूबर से पहले कर सकेगी। उसके बाद ट्रांसफर के लिए ईसीआई से मंजूरी लेनी होगी। ईसीआई के अनुसार चुनाव कार्य से जुड़े अधिकारियों के तबादलों पर 29 अक्टूबर से रोक रहेगी। 29 अक्टूबर से 6 जनवरी 2025 तक बिना आयोग की इजाज़त के कलेक्टर्स, एसडीओ और अन्य चुनाव कार्य से जुड़े अधिकारियों के तबादले नहीं हो सकेंगे। लिहाजा सरकार को 29 अक्टूबर तक चुनाव कार्य से जुड़े अधिकारियों के तबादलों को लेकर छूट मिल गई है। कयास है कि ईसीआई के आदेश के बाद अब ब्यूरोक्रेसी में बदलाव की सूची जल्द जारी हो सकती है। आयोग के अनुमोदन के बाद पत्रावली निर्वाचन विभाग राजस्थान को मिल गई है। उनतीस अक्टूबर से मतदाता सूचियों के संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के चलते कलेक्टर्स, एसडीओ, सहायक कलेक्टर, तहसीलदार, नायब तहसीलदार के तबादले नहीं हो सकेंगे। कोलकाता के आरजीकर मामले में पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए छात्रों का नबान्ना अभियान मार्च उग्र हो गया। पुलिस ने हावड़ा ब्रिज से प्रदर्शनकारियों को तितर बितर करने के लिए पानी की बौछारें और आंसू गैस के गोले छोड़े। हाल ही में सामने आए महिला डॉक्टर के साथ रेप मामले के विरोध में छात्रों द्वारा आयोजित नबान्ना मार्च उग्र हो गया। राज्य सचिवालय नबान्ना की ओर बढ़ते हुए प्रदर्शनकारी छात्रों ने इस घटना के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की, लेकिन स्थिति तब बिगड़ गई जब पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को रोकने के लिए लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले छोड़े। नबान्ना मार्च के तहत सचिवालय भवन के घेराव के ऐलान के बाद कोलकाता पुलिस ने सचिवालय के आसपास सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किए गए। बीजेपी ने भी इस विरोध प्रदर्शन का समर्थन किया। एसीबी के छापे में सात जनों की गिरफ्तारी के बाद जेडीए में प्रशासन का एक्शन जारी है। इस बार दो प्रवर्तन निरीक्षकों सपना पूनिया और बनवारी लाल मीणा को रिलीव कर उनके मूल विभाग में भेज दिया है। जेडीए प्रशासन को सतर्कता शाखा में लगातार भ्रष्टाचार की शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद एसीबी ने कार्रवाई करते हुए घूसखोर तहसीलदार, जेईएन, पटवारी समेत छह अधिकारियों और एक दलाल को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया था। वहीं अब इन घूसखोरों के फोन सीज किए हैं। एएसपी हिमांशु ने बताया कि कुल आठ फोन सीज किए गए हैं। इन मोबाइल फोन को एसीबी ने एफएसएल को सौंपा है। इससे पता चलेगा कि ये लोग किन किन अधिकारियों के संपर्क में थे। इसमें से अधिकांश ने मोबाइल का कोड और पिन नंबर देने में आनाकानी की। वहीं एफएसएल डिलीट हुए मैसेज को भी रिकवर करेगी। सूत्रों के अनुसार जेडीए में दलाली का काम करने वाले कुछ लोग एसीबी की कार्रवाई के बाद अंडरग्राउंड हो चुके हैं।
प्रदेश में खाली चल रही छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव जल्द ही होने की संभावना है। उपचुनाव में भाजपा के पीछे रहने का ट्रेंड रहता है। भाजपा अब की बार इस ट्रेंड को तोड़ने की फिराक में है। यही वजह है कि चुनाव तारीखों के ऐलान से पहले बीजेपी ने विधानसभा की छह सीटों पर होने वाले उपचुनाव की फाइनल तैयारियां शुरू कर दी हैं। भाजपा के नए प्रदेश प्रभारी राधा मोहन अग्रवाल और नए अध्यक्ष मदन राठौर टीम के साथ खुद फील्ड में उतर गए हैं। दोनों नेता तीन सीटों पर रायशुमारी कर नब्ज टटोल चुके हैं। वहीं उपचुनाव को लेकर कांग्रेस की भी तैयारियां शुरू हो गई हैं। मंगलवार को प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने विधानसभा क्षेत्रवार बैठकें ली। पहले दिन देवली, उनियारा और खींवसर विधानसभा क्षेत्र की बैठकों के बाद आज बुधवार को दौसा व झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र के पदाधिकारियों की बैठकें होगी। धौलपुर जिले के आंगई थाना क्षेत्र से गुजर रहे करौली धौलपुर एनएच ग्यारह बी पर बिशनगिरी मेला से दर्शन कर लौट रहे श्रद्धालुओं का ट्रैक्टर ट्रॉली आंगई थाना इलाके के गडरपुरा के नजदीक बेकाबू होकर पलट गया। दुर्घटना में 45 वर्षीय वीरेंद्र सिंह ठाकुर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक 12 साल के बच्चे हेमंत सिंह ठाकुर की मौत आगरा इलाज के लिए ले जाते समय रास्ते में हुई। हादसे में करीब 15 लोग गंभीर घायल हैं। घायलों में छह जनों की हालत नाजुक बताई जा रही है, जिन्हें बाड़ी राजकीय सामान्य चिकित्सालय से प्राथमिक उपचार देकर जिला चिकित्सालय धौलपुर रेफर किया है। कोतवाली थाना प्रभारी शिवलहरी मीणा ने बताया कि श्रद्धालु बिशनगिरी मेला के दर्शन कर लौट रहे थे। जानकारी के मुताबिक उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के जगनेर थाना इलाके के सिंगायच गांव निवासी करीब 25 श्रद्धालु बिशनगिरी मेला में दर्शन करने गए थे। सरकारी कॉलेजों की स्नातकोत्तर कक्षाओं के पूर्वार्ध प्रथम सेमेस्टर में ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया आज बुधवार 28 अगस्त से शुरू होगी। वहीं 26 सितंबर से कक्षाएं लगेंगी। ऐसे में दिसंबर माह में सेमेस्टर परीक्षाएं करवाना संभव नहीं लगता है। आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा के शेड्यूल के तहत पीजी कक्षाओं में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन 28 अगस्त से भरे जाएंगे। आवेदन भरने की अंतिम तिथि 11 सितंबर रखी गई है। कॉलेज द्वारा आवेदन पत्रों का ऑनलाइन सत्यापन 14 सितंबर को किया जाएगा। अंतिम वरीयता सूची व प्रतीक्षा सूची का प्रकाश 17 सितंबर को किया जाएगा। अभ्यर्थियों द्वारा मूल प्रमाण पत्रों की जांच करवाने की अंतिम तिथि 21 सितंबर रखी गई है। इसके बाद में 23 सितंबर तक शुल्क जमा करवाया जा सकेगा। प्रवेशित स्टूडेंट्स की पहली प्रवेश सूची 25 सितंबर से जारी की जाएगी। शिक्षण कार्य 26 सितंबर से शुरू होगा। भरतपुर की डीग जिला पुलिस में साइबर ठगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए तीन साइबर ठगों को पकड़ा है, जिनके कब्जे से पांच मोबाइल व छह फर्जी सिम बरामद की गई है। यह कार्रवाई कैथवाड़ा थाना और पहाड़ी थाना पुलिस द्वारा की गई। कैथवाड़ा थाना अधिकारी मदन लाल मीणा ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर कैथवाड़ा से डीग जाने वाली रोड पर कैथवाड़ा के जंगल में सरकारी टंकी के पास एक युवक बैठा मिला जो ऑनलाइन ठगी कर रहा था, जिसे घेराबंदी कर पकड़ा गया। तलाशी वे दौरान युवक से दो मोबाइल और तीन फर्जी कार्ड मिले। आरोपी सेक्सटॉर्शन के जरिए लोगों से ठगी करता है। पहाड़ी थाना अधिकारी बनी सिंह ने बताया कि आईटीआई कॉलेज से पहले पहाड़ी की तरफ एक बंद पड़े होटल में साइबर ठगी कर दो युवकों को दबोचा है। तलाशी के दौरान दोनों युवकों से तीन मोबाइल और तीन फर्जी सिम बरामद की गई है। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी एनटीए ने कृष्ण जन्माष्टमी के कारण 26 अगस्त को यूजीसी नेट की स्थगित हुई परीक्षा 27 अगस्त को संपन्न हुई। यूजीसी नेट के पूर्व निर्धारित कार्यक्रम से 26 अगस्त को सात विषयों की परीक्षा प्रस्तावित की गई थी, जिसमें हिंदी, फिलॉसफी के साथ ही उड़िया, नेपाली, मणिपुरी, असमिया व संताली शामिल थे। श्री कृष्ण जन्माष्टमी की छुट्टी के कारण इन सात विषयों की परीक्षा 27 अगस्त को संपन्न हुई। यूजीसी नेट परीक्षा दो पारियों में आयोजित की गई, जिसमें पहली पारी में सुबह 9 बजे से 12 बजे तक हुई तथा दूसरी पारी की परीक्षा दोपहर तीन बजे से शाम छह बजे तक हुई। एनटीए द्वारा कुल तिरासी पेपर के लिए नेट परीक्षा आयोजित की गई। बीकानेर जिले में हल्दीराम प्याऊ के आगे सागर रोड पर ट्रैक्टर और बाइक की भिड़ंत में दो लोगों की मौत हो गई। केसरदेसर जटान वार्ड नंबर दो निवासी लक्ष्मण राम मेघवाल और जगदीश मेघवाल रात को बाइक पर सवार होकर अपने गांव की ओर जा रहे थे। हल्दीराम प्याऊ से आगे सागर रोड पर एक ट्रैक्टर 80 फीट रोड से वैष्णो धाम की ओर जा रहा था। ट्रैक्टर और बाइक में भिड़ंत हो गई। भिड़ंत जोरदार थी, जिससे बाइक पर सवार दोनों युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। सूचना मिलने पर व्यास कॉलोनी थाना पुलिस मौके पर पहुंची। युवकों को पीबीएम अस्पताल ले जाया गया, जहां दोनों को चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया। हादसे के बाद ट्रैक्टर चालक मौके से फरार हो गया। व्यास कॉलोनी पुलिस मामले की जांच कर रही है। जोधपुर पुलिस आयुक्तालय की मथानिया थाना क्षेत्र में शनिवार मध्य रात्रि के बाद हुई एटीएम लूट की घटना का पुलिस ने खुलासा कर मास्टरमाइंड सहित चार आरोपियों गगाड़ी निवासी तेईस वर्षीय नेमीचंद पालीवाल, करवड़ के जुड़ निवासी 19 वर्षीय दिनेश, खेड़ापा के चांदरख निवासी 27 वर्षीय सोनाराम मेघवाल और करवड़ के नैतड़ा निवासी 28 वर्षीय धन्नाराम मेघवाल को गिरफ्तार किया है। दो आरोपी अभी फरार हैं। गिरफ्तार आरोपियों से एटीएम मशीन तोड़कर निकाले हुए पाँच लाख पच्चीस हजार नौ सौ रुपये बरामद किए हैं। वारदात में प्रयुक्त बोलेरो कैंपर को भी जब्त किया गया। लूट की वारदात को स्थानीय युवक की मदद से अंजाम दिया गया। डीसीपी आलोक श्रीवास्तव ने बताया कि लूट के बाद लुटेरे पेट्रोल भरवाने पंप पर गए थे। उनके वहां से निकलने के बाद पुलिस भी 50 किलोमीटर के सीसीटीवी फुटेज खंगालते हुए उसी पेट्रोल पंप पर पहुंची। वहां उनको फुटेज में लुटेरों में से एक का चेहरा दिखा, उसी से पुलिस आरोपियों तक पहुंची।
बीकानेर जिले के सरूणा पुलिस थाना क्षेत्र में युवती से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस के अनुसार पीड़िता ने रिपोर्ट में बताया कि उसके माता-पिता खेत पर काम करने आए थे और वह घर पर अकेली थी। पड़ोसी युवक ने उसे फोन किया और किसी काम के बहाने अपने घर बुलाया। वह पड़ोसी के घर गई तो पड़ोसी युवती व उसकी ननद व पड़ोसी युवती के बुआ का बेटा मौजूद थे। तीनों से जबरदस्ती पकड़कर कमरे में ले गए। इस दौरान युवक ने उसके साथ दुष्कर्म किया। उसने छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन उसके साथ बार बार दुष्कर्म किया गया। आरोपियों ने धमकी दी कि अगर किसी को बताया तो उसे और परिवार को मार देंगे। वह घर पहुंचे और परिजनों को वारदात के बारे में बताया। पुलिस ने दुष्कर्म का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।